उत्तराखंड में कहर बरपा रही कोरोना की दूसरी लहर बीते 24 घंटों में सामने आए कोरोना के 748 मरीज कोरोना से बीते दिन 5 लोगों ने गवाई जान प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या पहुची देड़ लाग के पार उत्तराखंड में कोरोना की दूसरी लहर थमने का नाम ही नहीं ले रही है बीते 24 घंटों में प्रदेश से कोरोना के 748 नए मरीज देखने को मिले हैं तो वहीं 5 लोगों ने अपनी जान भी गवाई है इसके साथ ही प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या 1,62,046 पहुच गई है जिसमें से 97,327 मरीज ठीक होकर घर लोट चुके हैं वहीं प्रदेश में कोरोना के एक्टिव केसिस की संख्या ने भी 5,300 का आकड़ा पार कर लिया है इस दोरान स्वास्तवभाग के जारी आंकड़ों के मताबिक बीते दिन लगभग 31,000 कोरोना सैंपल्स की रिपूर्ट नेगेटिव आई हैं आपको बता दें कि राज में 1749 लोगों की इराज के दोरान मौत हो चुकी है वहीं बीते दिन राजधानी में सबसे जादा 335 कोरोना संक्रमित पाए गए तो वहीं हरिद्वार में 239, नयनिताल में 22, अल्मोडा में 13, बागेश्वर में 9, चमोली में 3, चमपावत में 6, पौडी में 30, पिथोरागर में 8, टिहरी में 18, उधम सिंगनगर में 73, और उत्तरकाशी में 2 लोगों में कोरोना की पुष्टी हुई